जैस्री कृष्णा रादे रादे नौरात्र में सिक्के का महाँ प्रयोग किया जाता है जो आपके जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निक्ति पर अगर सही तरीके से आप सिक्के भेट कर देते हैं पैसे में यहां पर आप नोट नहीं भेट कर सकते नोट यानि जो आने जो कलस में सिक्का रखा है उसका क्या करें प्रचे दान कर दें या फिर आप संभाल कर रखें बैकती धन के लिए सुभर से रात तक भागता रहता है और आजकल के समय में महिंगाई इतना है कि आपको अगर कितना भी कमा लें तो कमी पड़ जाता है लेकिन एक चोटा सा प्रियोग जो सिक्के का प्रियोग है अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में जो धन की मुस्किले हैं वो कम होगी वो बचत होने लगती है तो सबसे पहले हम आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए जब भी किसी से आप पैसे लेते हैं तो पैसे पाँचों उंगली से पकड़ कर लीजिए तो बरकत बनी रहेगी क्योंकि सभी 9 के 9 ग्रह का साथ आपको मिलेगा उस धन को बढ़ाने में बरकत देने में कोई भी विवेक्ति आपको दो उंगली से पकड़ कर पैसे देता है तो वो पैसे आपको बरकत नहीं देगा इसलिए कोसिस करें जिन से आप पैसे ले रहे हैं वो भी सभी उंगली से पकड़ के ही आपको पैसे दे और आप भी सभी पाँचे उंगली पकड़ कर ही पैसे लीजिए तो ये तो थी सिंपल सा परियो दूसरा आप कोसिस करें की कि जैसे कि सिइक कोई जो होता हैं और जब भी किसी को नेग देते हैं तो 11-21 ऐसे दें शिर्फ 10..20 din पचास दें ऐसे मत दीजिये और कभी कभी क्या होता है एक का सीका नहीं है तो आप दो का दे देते हैं तो ये भी मत कीजिए चलिए आज हम आपको एक छोटा सा प्रियोग बताते हैं बहुत सिंपल प्रियोग है देखे कई बार क्या होता है आपका पर्स कभी कभी खाली हो जाता है आपको लगता है धन कम पड़ गया एक छोटा सा काम कीजिए एक सिक्का ले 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 इसी भी अमवस्या के दिन पुर्णिमा के दिन कर सकते हैं रखने के बाद इसको आप आप चाहें तो लक्षमीजी का मंत्र जब कर सकते हैं ओम स्रियानमा फिर इसको बांध कर धन के अस्थान पर या परसमे रख लें बरकत होने लगती है दूसरा कि कई बार होता है कि आप के जीवन में धन की मुस्किलन ज्यादा परिसान करती है तब आप एक सिक्का ले लें अब इस सिक्के पर आप अपने नाम का पहला अक्षर लिखें सिंदूर से भी लिख सकते हैं लाल रंग के पेंट से नेल पॉलिस तो आपके घर में होगा उससे भी लिख सकते हैं अपने अपने घर की छत पर जहां पानी का टंकी है न उसके उपर रख दे नाम का पहला जो अक्षर लिखा है आपने वो आस्मान की तरफ कोगा डुलिखा है आपने और रात यदर चंद्रमा की चाया में रहने दें फिर अगले दिन सुबह स्कों इपने पर्समें रह लें जब त कर्ज बहुत परिसान करता है तब एक छोटा सा काम करें एक सफेद रंग का कपड़ा ले लें इस कपड़े पर आप एक चुटकी लाल मसुड की डाल एक चुटकी चावल अक्चा जिसको कहते हैं और एक सिक्का इसको बांद कर अपने उपर से साथ बार उल्टा वार लें या आप एक छोटा सा काम कीजेगा आपके घर में मिट्टी का कलस तो होगा उस कलस में या नहीं है तो आपके घर में दिया होगा दिया ले लें दीपक में आप एक स्वस्तिक बना दें सिंदूर से अब उसमें पानी रख दें और एक सिक्का रख दें और अगले दिन पानी को आप पौधे में डाल दें इस कलस को आप सुरक्षित रख लें सिक्का को उठाकर अलग से रख दें अगले दिन इसको फिर से करें यानि कि जैसे कि आपने आज किया तो कल भी करें यह प्रियोग लगातार पांस दिन कीजेगा बाद में सिक्के को धन समाल के धन के अस्थान पर रख लीजेगा बरकत बढ़ा देता है और एक घर में चाहते हैं कि अस्थाई लक्षमी हो बास तब आप अपने घर में एक मिटी के बरतन में मिटी का कलस में यह आपके घर में मिटी का बरतन नहीं है तो एक दीपक ले लें उसमें चाबल और दुर्वा घहास रखें और एक सिक्का रख दें सिक्का को चाबल से कभर कर दें मिट्टी के दिपक्वियाद के नया दिपक लीजिएगा और इसको लाल रंग के कपड़े से बांध कर अपने घर के उत्तर पस्चिम दिसा में रख दें संभाल कर धन बढ़ता चला जाएगा धन की कमी ही नहीं होगी म लक्षमी को परसंद करने के लिए एक छोटा सा काम कीजिए आप एक अपके घर में अगर चांदी का प्लेट है तो अच्छी बात नहीं तो आप एक प्लेट ले लें और इसमें एक सिक्का रखें और इसके ऊपर चाबल के कुछ दाने रखें और इस बरतन को आप अपने घ जब भी आपको कुछ खास काम के लिए जाना हो तो उसमें प्लेट में से एक चाबल के दाने अपने पास रखें चले जाएं या सिक्का भी रख सकते हैं ऐसा करने से आपका वो काम पूरा होगा अगर सनिदेव की परिशानी है तब एक काला रंग का कपड़ा ले ले उस पर एक कौईन डग दे और इसके साथ ही थोड़ा सा काली उड़द एक मुठी सवा मुठी ले ले थोड़ा सा काला तिल इसको बांधे काले कपड़े में और अपने उपर से तीन बार या पांच ब बार उतार ले और ले जाकर कहीं भी पीपल के नीचे रख दे सनी समंदी जो भी दोस होगा वो समाप्त हो जाएगा तो ये किसमत बदलने वाले टोटके हैं जो आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा वैसे गनेज जी को चुकि इस बार बहुत खास दि अब बुद्वार का दिन हो उस दिन एक चोटा सा काम कीजिए आप जब गनेज जी की पूजा करते हैं तो एक सिक्का और एक सुपाडी गनेज जी को और पित कर दें और जब भी किसी खास काम से जाए तो जो सुपाडी है सिख्का गनेज जी के पास रहे दे उसको अपने पॉकेट में लेके चले जाएं काम आपका सफल होगा फिर लाके सुपाडी को गनेज जी के सामने रख दीजिएगा कई बार होता है कि आप के घर में पैसा नहीं ठीकता तब ऐसे में आप कलस वाला उपाई कीजिएगा जो हमने कहा कि मिट्टी के कलस में आप स्वस्तिक ब लगते हैं तो वो आपके खुशियों में चार चांद लगाता है यह परियोग आपको एकदम से धन के मुश्किल से बाहर निकाल लेगा लेकिन अगर आप सिपजी के मंदिर में पूजा करते जाते हैं और सिपजी को पूजा करने के बाद दक्षिना की रूप में कुछ सिक नकात्मक उर्जास माप्त होगी और अच्छे अबसर जीवन में मिलेंगे जो आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा और आप चाहते हैं कि नौकरी बैपार में खूब आपकी तरक्की हो तब ऐसे में आप क्या करेंगे एक लाल रंग का कपड़ा में आप एक सिक्का बांद कर अपने धन के अस्थान पर रख दें और इस सिक्के को कभी खर्च मत कीजिएगा और हमेशा ही खासकर सनीवार के दिन आप गरीबों को खाने पीने की वस्तु का भी दान कर सकते हैं किसी भी अमवस्या को भी कर सकते हैं अगर भाग साथ ना दे तो अपने पर्स में एक मोर पंक और एक सिक्का हमेशा रखिए भूला भुआ भाग भटका हुआ भाग भी आपके पास आजाएगा और अगर लक्षमी टिकती ही नहीं तो थोड़ा सा धनिया और एक सिक्का एक मिट्टी के बरतन में रखकर अपने घर के पुजास्तान पे रह अगले दिन तुलसी का पत्ता मिट्टी में दवा दें पास के मंदिर के दान पेटी में डाल दें मुश्किलें कम होगी अब सबाल यह है कि नौरातन में जो आपने कलस अस्थापना किया है जो उसमें सिक्का डाला है जो आप माता रानी की पूजा कर रहे हैं पान के साथ जो आपने सिक्का भीट किया है दक्षीना तो भीट करेंगे ही आखिर उन पैसों का क्या करें देखिए सबसे पहले पर जो कलस में जल है उसको आप पूरे घर में चिरकाओ कीजिए बाकी का बचा हुआ पौदे में डाल दें सिर्फ घर में नहीं लोगों के उपर भी आप साथ ही साथ जो दीपका आपने रखा है उसको सिक्के को आप संभाल कर अपने पर्स में रख लें पॉकेट में रख लें और इसको खर्च मत कीजिएगा जो भी काम करने जाएंगे उसमें सभलता मिलेगी क्योंकि माता रानी का असिर बाद है बिग्न बादा नहीं आएगी अब चुकि नौरातर का समय चल रहा है आप माता रानी की पुझा भी कर रहे हैं तो जो आपने घर में कलस अस्थापित किया है उसमें सिक्का जो डालिएगा और बाद में यानि की जब आप कलस विसरजन करेंगे तब जो सिक्का है उसको लाल कपड़े में संभाल कर धनस् और फिर इस सिक्के को आप सम्हाल कर रख लें और जो दूद है थोड़ा थोड़ा एक एक बुन दो बुन परसाद के रूप में हर कोई खाईए और वैसे आप टोटल खा सकते हैं कोई दिकत नहीं है अगर नहीं खाते हैं तो पौधे में डाल दीजेगा तो ये परियोग बहुत चोटा है लेकिन इस नवरात में हर एक परियोग का अलग लग महत्त है और नवरात के दिनों में नो गुलों को मजबूत करने के लिए आप तमाम परियोग कर सकते हैं धन्यवाद